श्री वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। Gurudwara Anandgarh Sahib. Shri Guru Gobind Singh ji ने मुगलों और पहाड़ी दुश्मनों से सिखों की रक्षा के लिए पांच किले बनवाए। इनमें सबसे पहला किला आनंदगढ़ साहिब है। यह सबसे पुरातन किला है। किला आनंदगढ़ साहिब आनंदपुर साहिब शहर के मध्य में स्थित है। तो आज हम आनंदगढ़ साहिब गुरुद्वारे के दर्शन करेंगे। यहाँ पर दो जगह बहुत ही प्रसिद्ध हैं, एक है बावली साहिब और दूसरा है आनंदगढ़ किला। इनके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो आइए हम दर्शन करते हैं gurudwaraanandgarhsahib। गुरु गोविंद सिंह जी द्वारा बनाए गए पांच किलों में यह किला सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है और उस समय इतनी ऊंचाई पर गुरुद्वारा बनाना कितना मुश्किल होगा, इसका एहसास हम कर सकते हैं। इतनी ऊंचाई तक सब सामान पहुंचाना और इतना मजबूत किला बनाना कितना मुश्किल होगा। और अब हम आ गए हैं बावली साहब। यहाँ पर 132 सीढ़ियाँ हैं। 132 सीढ़ियाँ नीचे जाकर जल लेके आना होता है और यह जल उस समय गुरु गोविंद सिंह जी के समय का पवित्र जल है। यहाँ पर 132 सीढ़ियाँ हैं जो कि नीचे उतर कर जाना होता है और फिर वहाँ से जल लेना होता है। तो मैंने ये छोटी सी केन ले ली थी कि मैं भी भगवान का नाम लेते हुए वाहेगुरु वाहेगुरु करते हुए 132 सीढ़ियाँ नीचे उतरूंगी और इस कैन में जल भरकर मैं अपने परिवार के लिए जल लेकर जाऊंगी। मन में निष्ठा हो, दृढ़ निश्चय हो तो कोई भी काम मुश्किल नहीं है। 132 सीढ़ियाँ नीचे उतरना मेरे लिए आसान नहीं, लेकिन मैं कब वाहेगुरु वाहेगुरु करते हुए नीचे उतर गई मुझे पता भी नहीं लगा। ईश्वर हमारी हर मनोकामना पूरी करते हैं। उनका धन्यवाद करने के लिए जब हम पवित्र स्थानों पर जाते हैं कोई थकान नहीं होती, कोई भी हमें ऐसा नहीं लगता कि हम नहीं पहुंच पाएंगे। भगवान का धन्यवाद करना बहुत ज़रूरी है। उसी ईश्वर की कृपा से हमें सभी सुख प्राप्त होते हैं। तो इसी निश्चय के साथ मैं धीरे-धीरे नीचे अमृत की और बढ़ने लग गई, बहुत ही छोटे-छोटे कदमों से, क्योंकि जल्दी जाना मेरे लिए संभव नहीं था। तो वाहेगुरु की कृपा से मैं उस स्थान पर पहुंच गई जहां अमृत है, जहां पर लोगों को जीवन मिलता है। और वहाँ पर जो भाई जी बैठे थे उन्होंने मोटर ऑन कर दी, क्योंकि ये जो अमृत है ना, ये कुएं के थ्रू हमारे तक पहुँचता है। बहुत ही पुरातन काल का ये कुआं है जहाँ से ये जल आता है। मैंने कैन को उस अमृत से भर लिया।
ये देखिए, ये भाई जी हैं। मैंने कैन को भर के और उसका ढक्कन अच्छे से लगा लिया। अब मुझे वही 132 सीढ़ियाँ वापस चढ़ के बाहर आना है। अब ये सब लोग वो अमृत को ग्रहण कर रहे हैं। ये देखिए, नीचे से वो अमृत आता है और इस तरह से लोग अमृत को घर ले जाने के लिए कैनी में भर लेते हैं। मैंने भी अमृत का पान किया। वाहिगुरु जी सब पर कृपा करें, सबकी आशाएं पूरी करें, सबके दुख दर्द दूर करें। अब मैं धीरे धीरे वापस आने लग गई। मुँह में वाहिगुरु वाहिगुरु जी का नाम और मन में धन्यवाद उस ईश्वर के लिए जो सबके दुख दूर करते हैं, सबको खुशी देते हैं, हमारे द्वारा जो भी गुनाह होते हैं उन्हें माफ़ कर देते हैं। ईश्वर बहुत महान है, वो हमारे हर गुनाह को माफ़ करता है, बशर्ते हम उनसे माफ़ी मांगें अपने हमारे द्वारा जाने अनजाने किए गए कुछ भी ऐसे कर्म जो हम जानबूझ के नहीं करते, पता नहीं कैसे हो जाते होंगे, उनके लिए माफ़ी मांगें और कोटि कोटि धन्यवाद करें उस ईश्वर का जिसने हमें सुखी जीवन दिया, हमारे दुख दर्द दूर किए। इसी आशा को मन में लिए ये देखिए मैं ऊपर तक पहुंच गई। कितनी अच्छी मुस्कान चेहरे पर आ जाती है जब आप कोई भी संकल्प को पूरा कर लेते हैं। और इस तरह मैं अमृत लेकर वापस दरवाजे तक पहुंच गई। उसके बाद मैं गुरुद्वारे दर्शन करने गई। वहीं पर एक गुरुद्वारा बना हुआ है वहाँ, और ये जोत है जो चौबीसों घंटे जलती रहती है। और यहाँ पर ये नगाड़ा है जो बजाते हैं। गुरुद्वारे में दर्शन करने के बाद मैं आनंदगढ़ किले की तरफ चली गई। ये है आनंदगढ़ किला। यहाँ पर गुरु गोविंद सिंह जी अपने परिवार के साथ निवास करते थे और आज भी ये किला उसी तरीके से बना है, बस इसकी दीवारों में कुछ थोड़ी सी मरम्मत की गई है, वैसे उसके स्ट्रक्चर में कोई भी बदलाव नहीं किया गया। आज भी वही दरवाजे हैं, वही दीवारें हैं, वही उस ज़माने की उस समय की ईंटें हैं। पवित्र गुरुद्वारे का दर्शन करने के बाद और अमृत लेने के बाद हम वापस आ गए अपनी गाड़ी की तरफ। और इतना अच्छा लग रहा था हाथ में अमृत लिए हुए, भगवान जी का धन्यवाद करते हुए और अच्छी अच्छी यादें संजोए हम वापस आ गए।
इसके बाद हम जाएंगे गुरुद्वारा किरतपुर साहब, जो कि थोड़े से आगे डिस्टेंस पर है। बहुत सुंदर गुरुद्वारा है, वहाँ भी हम दर्शन करेंगे। तो साथियों, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वाहेगुरु जी।